Welcome to Simplicrack. तो आज हम बात करने वाले हैं SSC CGL 2022 के Tier 1 और Tier 2 की कट ऑफ के बारे में। ये वीडियो आप सभी एस्पिरेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे आपको अपनी प्रिपरेशन में एक Target सेट करने में हेल्प मिलेगी। इस वीडियो में मैंने categorywise भी Safe Score बताया है, तो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। तो आइए देखते हैं कि Tier 1 में इस बार क्या सिनेरियो है। SSC ने पैटर्न बदला है तो एस्पिरेंट्स के बीच काफ़ी कंफ्यूजन है कि Tier 1 में कितने बच्चे क्वालिफाई करेंगे Tier 2 एग्जाम के लिए। तो एक बार हम cgl 2019 के स्टेजेस देखते हैं। cgl 2019 में Tier 2 में 1,53,000 कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया था। फिर SSC ने एक रिजल्ट निकाला था Tier 2 का, जिसमें उन्होंने Tier 3 की कॉपीज इवेल्युएट की थी और उस रिजल्ट में इन्होंने 43,896 कैंडिडेट्स को क्वालिफाई किया था। फिर एक Tier 3 का रिजल्ट आया था जिसमें सीपीटी और डीईएसटी के लिए 41,000 कैंडिडेट्स क्वालिफाई हुए थे और फाइनली जो है 8426 कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ था। अब देखते हैं कि cgl 2022 में क्या सिनेरियो है। cgl 2022 में अगर आप देखें तो Tier 3 बिल्कुल नहीं है, वो स्टेज हट गया है। और अगर आप नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ें, जो ये 16.8 क्लॉज है, उसमें आपको दिख जाएगा कि SSC ने ये बोला है कि डिक्लेरेशन ऑफ फाइनल रिजल्ट से पहले ये लोग एक ऑनलाइन ऑप्शन फॉर्म मंगाएंगे, मोस्टली ये पोस्ट प्रेफरेंस के लिए होगा। तो मुझे लगता है कि SSC Tier 2 के बाद एक और रिजल्ट निकालेगी ये सीपीटी और डीएसटी क्वालिफिकेशन के लिए या इवेल्युएशन के लिए, जिसमें ये 30 टू 40,000 कैंडिडेट्स मिनिमम क्वालिफाई कर सकती है, क्योंकि ये वो कैंडिडेट्स होंगे जो शायद ऑप्शन फॉर्म भी फिल करेंगे SSC की वेबसाइट पे, और फिर ये Final Selection होगा 20,000 का। तो मेरे अकॉर्डिंग SSC इस बार Tier 2 में at least 6 to 7 times number of seats candidates को क्वालिफाई करेगी Tier 2 में, because जब जो पहले होता था कि नंबर ऑफ सीट्स के 15 या 17 गुना कैंडिडेट्स क्वालिफाई किए जाते थे Tier 2 के लिए, वो उसकी पॉसिबिलिटी मुझे कम लगती है क्योंकि ये स्टेज है ही नहीं। अगर ये एक स्टेज नहीं है तो मुझे लगता है कि 6 to 7 times of the number of seats SSC बुलाएगी Tier 2 examination के लिए। तो अभी तक आप इतना समझ गए होंगे कि SSC इस बार लॉजिकली 1.5 से 2 लाख कैंडिडेट्स बुला सकती है Tier 2 examination के लिए। अब हम एक बार देख लेते हैं कि SSC CGL 21 में कट ऑफ क्या गई थी। यूआर की 130, ओबीसी की 117, ईडब्ल्यूएस की 109, एससी की 94 और एसटी की 81। ये सभी नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ है। आप इसमें से एवरेज 10 मार्क्स कम कर दें तो अगर रॉ मार्क्स की बात करें तो 120 गई थी। इस 120 मार्क्स पे आपके अराउंड 1,14,000 कैंडिडेट्स थे। तो अब आप भी समझ सकते हो कि अगर SSC ने 1.5 से 2 लाख कैंडिडेट्स को क्वालिफाई करना है तो 120 is more than a safe score in SSC CGL 2022 Tier 1 examination. तो आप ये मान के चलो कि 120 कट ऑफ क्रॉस नहीं करेगी। और जिन्हें अभी तक Tier 1 की स्कीम नहीं पता वो एक बार देख लें। ये चारों सेक्शन होंगे, टोटल 200 मार्क्स का आपका पेपर होगा और 1 घंटे का आपको टाइम मिलेगा। वन बाई फोर्थ आपकी निगेटिव मार्किंग है और ये एग्जाम आपका क्वालिफाइंग होगा। अब बात करते हैं Tier 2 examination की। Tier 2, ये Tier 2 एग्जाम का पैटर्न है। इसमें 4 सेक्शन है, इनमें से इन 4 सेक्शंस की ही मेरिट बनेगी। एग्जाम जो टोटल होगा वो 390 का होगा। ये दोनों क्वालिफाइंग है। आपकी जो निगेटिव मार्किंग होगी वो वन बाई थर्ड की होगी।
तो अब बात करते हैं कि Tier 2 में Final Selection के लिए आपका Safe Score क्या रह सकता है हर एक कैटेगरी में। अब अगर आप Tier 2 के पैटर्न को देखें तो इसमें चार सेक्शन हैं, क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस। ये मोर और लेस Tier 1 की ही तरह है, बट यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चेंज किए हैं SSC ने। पहला जो चेंज किया है वो ये है, इन्होंने Tier 2 में जनरल अवेयरनेस की वेटेज को रिड्यूस कर दिया एज कंपेयर टू Tier 1। अब अगर जनरल अवेयरनेस की वेटेज रिड्यूस हो गई है और इंग्लिश की, रीजनिंग की और क्वांट की वेटेज को बढ़ा दिया गया है, तो ओवरऑल अटेम्प्ट्स ज़रूर इंक्रीज हो जाएंगे। लेकिन SSC ने एक और चेंज किया है, वो है 1/3 negative marking in Tier 2 examination. तो इस 1/3 निगेटिव मार्किंग की वजह से ये जो ओवरऑल इंक्रीज इन अटेम्प्ट्स हैं ये थोड़ा बहुत बैलेंस आउट हो जाएगा। तो अब Tier 2 में दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो आपका पेपर टफ आएगा या ईजी टू मॉडरेट आएगा। तो अगर आपका पेपर टफ हुआ तो आप जानते हैं कि इसी तरह के डायनेमिक पैटर्न पे आईबीपीएस का भी एग्जाम कंडक्ट किया जाता है, और आप आईबीपीएस के एग्जाम में आप 50% भी स्कोर कर लेते हो तो आपको Final Selection मिल जाती है, जनरल कैटेगरी के हो तो भी। तो अगर टीसीएस ने इस बार पेपर टफ किया तो मेरी ये वाली बात आप याद रखना। अब अगर आपका पेपर ईजी टू मॉडरेट हुआ, जिस बात के 99% चांसेस हैं, तो आप अश्योर हो सकते हैं कि 1/3 निगेटिव मार्किंग के साथ अगर ऐसे पेपर में आप 75 टू 80% स्कोर करोगे, 75 to 80% correct score I am telling, अगर आप 75 टू 80% स्कोर करोगे वो मोर देन सफिशिएंट होगा आपको एक 4600 ग्रेड पे की जॉब दिलाने में। यहाँ मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि मैंने ये अज्यूम किया है कि टीसीएस का पेपर मेंस का ईजी टू मॉडरेट लेवल का होगा, एक स्टैंडर्ड पेपर सेट करेंगे ये। अगर इन्होंने पेपर को बहुत ही ईजी कर दिया, जैसा कि हमने पहले SSC के साथ होते हुए देखा है, किसी किसी शिफ्ट में बहुत ही ईजी पेपर आ गया था, तो अगर वैसा कुछ हो जाता है तो ऑब्वियसली कट ऑफ बढ़ेगी। बट अगर ईजी टू मॉडरेट पेपर है, 80% marks is sufficient to get you through even to a 4600 grade pay. अब देखते हैं कि कट ऑफ मेरे अकॉर्डिंग क्या हो सकती है। तो ये expected cut off है, आप देख सकते हैं कि 4600 ग्रेड पे के लिए अगर यूआर में आपने इतना स्कोर किया, मुझे लगता है this is more than sufficient to get a 4600 grade pay job. Similarly you can see for EWS, OBC, SC and ST. For 2400 grade, for 2400 grade pay जिसकी वैकेंसी अभी बहुत ज़्यादा है, आप देख सकते हैं कि कट ऑफ यूआर के लिए क्या हो सकती है, ईडब्ल्यूएस के लिए क्या हो सकती है, ओबीसी और एससी एसटी के लिए क्या हो सकती है। तो ओवरऑल इस वीडियो के एंड में कंक्लूजन यही देना चाहता हूँ कि आप अपना Target Tier 2 के लिए 80% मार्क्स लाने का सेट करें। ऑब्वियसली पेपर के लेवल के अनुसार ये बदलेगा। तो जनरली अगर आप 80% मार्क्स स्कोर करते हैं, you will be able to get a job and that too mostly a 4600 grade pay job. तो जल्दी ही इस चैनल पे मैं आप सभी के लिए सब्जेक्ट वाइज स्ट्रैटेजी भी लेके आऊँगा। अगर आपको ये कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.